हेलो मेरे प्यारे viewers, welcome back to cook easy and delicious. Friends, अगर आपको भी आटा गूंदना, रोटियाँ बनाना बहुत ही झंझट का काम लगता है तो आज के इस तरीके को देखकर आप भी फटाफट गोल गोल चपातियाँ बिल्कुल बलून की तरह फूली हुई आसानी से बना लेंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बड़े बर्तन में तीन कप गेहूँ का आटा लिया है, साथ ही उसमें एक चम्मच नमक ऐड किया है और यहाँ पर ये देखिए मैंने एक चुटकी मीठा खाने का सोडा जो होता है ना वो ऐड किया है। मीठा खाने का सोडा ऐड करने से क्या होता है, आपकी चपातियाँ जो है ना काफ़ी नरम बनती हैं और काफ़ी मतलब पूरे दिन तक क्या हो जाती है, अगर आप एक दिन भी रखते हैं तो भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेंगी। अब परफेक्ट रोटी के लिए डो जो होना चाहिए वो हमारा किस तरीके का होना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पर तीन कप आटा लिया था, तो मैं यहाँ पर गुनगुने पानी के साथ आटा लगा रही हूँ। ये देखिए, सबसे पहले आपने क्या करना है, पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करना है और आटे को सिर्फ पानी के साथ मिक्स करना है। ये देखिए, एक साथ ज़्यादा पानी आपने नहीं डालना। अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी डाल लेंगे तो आप आटे को समेट नहीं पाएंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करने के बाद मैंने क्या कर लिया है, आटे को समेट लिया है। अब आटा बिल्कुल भी ड्राई नहीं है और सारा आटा जो है ना एक साथ इकट्ठा हो चुका है। ये देखिए, जब आप इस इस स्टेज पर पहुंच जाए तो आपने क्या करना है, आटे के अंदर क्या करना है, थोड़ा सा ऐसे गैप बनाना है और थोड़ा सा हम पानी लेंगे और आटे के ऊपर डाल देंगे इस तरीके से और उन फिंगर की मदद से छोटे-छोटे होल्स बना देंगे। और आटे को ना हमने ज़्यादा मसलना नहीं है, बहुत कम मेहनत लगती है इस तरीके से आटा गूंदने में। अब आप इसको ना पाँच से सात मिनट के लिए कवर करके रख दें ऐसे ही, जब तक आप अपने किचन का कोई और काम भी कर सकते हैं, जैसे बर्तन धो सकते हैं या सब्ज़ी कट कर सकते हैं। पाँच मिनट बाद ये देखिए, फिर हम क्या करेंगे, बहुत ही हल्के से इसमें पंच लगाएंगे और बहुत कम टाइम लगता है इस तरीके से आटा गूंदने में, बहुत कम मेहनत लगती है। थोड़ी देर में क्या देखेंगे आप, आपका आटा जो है ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और चिकना हो जाएगा। ये देखिए, अब आटे को आपने अच्छे से पंच लगाना है और आटा जो है ना हमारा जो है डो जो है वो रेडी हो चुका है। ये देखिए, जितना अच्छा आपका डो होगा उतनी अच्छी आपकी Chapati और Roti बनकर तैयार होती है। ये डो जो है हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं आपको एक टिप बताऊंगी जिससे आपका आटा जो है ना हमेशा सॉफ्ट रहेगा। आपने देखा होगा कि गर्मियों के मौसम में आटे के ऊपर एक लेयर बन जाती है ड्राई ड्राई सी, तो आपने आटा गूंदने के बाद दो से तीन ड्रॉप ऑयल के डालने हैं और उसके बाद आटे को अच्छे से मसल देना है। हमने यहाँ पर अंदर ऑयल नहीं डाला जब आटा गूंद रहे थे, क्योंकि जब हम पराठे वगैरह के लिए डो लगाते हैं तो उसमें अंदर ऑयल लगाते हैं और रोटी के लिए जब भी डो प्रिपेयर करते हैं तो बाहर से ऑयल ग्रीस करते हैं। अब आटे को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया दूसरे बाउल में और आटे को आप कम से कम पाँच से दस मिनट का रेस्ट ज़रूर दें, साथ ही साथ रोटी आपने नहीं बनानी। तो आटा जब तक हमारा सेट हो रहा है, जब तक हम तवे को भी रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक से दो ड्रॉप ऑयल की डालकर तवे को अच्छे से ग्रीस कर लिया टिश्यू पेपर से। इस तरीके से करने से क्या होता है कि जो आप पहली रोटी बनाते हैं ना वो आपकी कभी भी ख़राब नहीं होती। पाँच से दस मिनट बाद देखिए आटा कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, आटे में से छोटे-छोटे पेड़े लेंगे। देखिए इस तरीके से अपने हाथों पर, जिसे मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके से छोटे-छोटे पेड़े बना लेने हैं।
अगर आप बिगिनर्स हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अब आपने क्या करना है, दोनों हथेलियों को बीच में ऐसे करते हुए इसका इस तरीके से प्रेस करेंगे तो एक गोल सा पेड़ा बनकर तैयार हो जाएगा। अब पेड़े को सूखे आटे में डस्ट करना है आपने, ये देखिए। अब गोल गोल रोटियां कैसे बनाते हैं, तो आपने बहुत ही हल्के हाथों से घुमा घुमा कर रोटी को बेलना है, प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लगाना है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ, जो बेलन की जो डंडी होती है ना, उसको आपने इस तरीके से पकड़ना है, ये देखिए। और लाइट बिल्कुल हल्के हाथों से आपने बेलन को चलाना है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, रोटी जो है अपने आप घूमेगी। अगर गोल रोटी नहीं भी बनती है तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, रोटी तोड़कर ही खानी होती है। लेकिन ये देखिए गोल रोटी देखने में काफ़ी अच्छी लगती है, तो आपने इसके किनारों पर बेलन चलाना, देखिए हल्के हाथों से। और ज़्यादा आपने सूखा आटा नहीं लगाना। सूखा आटा ज़्यादा लगाने से क्या होता है ना, जो आपकी रोटी जो है ना वो थोड़ी सी टाइट हो जाती है, नरम नहीं रहती है। ये देखिए अब मैं देखिए हल्का लंबाई में भी थोड़ा सा बेलन चलाऊंगी और फिर हल्के हाथों से गोलाई में। तो इससे क्या हो जाएगा, आपकी रोटी के जो किनारे हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा पतले बनेंगे और बहुत अच्छी रोटी बन के तैयार होती है। वीडियो को मैंने बिल्कुल भी फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया, जिस तरीके से बेल रही हूँ पूरा आपको दिखा रही हूँ। देखिए किनारे कितने पतले हैं और रोटी एकदम गोल बनकर तैयार है। तो इस तरीके से जब भी आप रोटियां बनाएंगे तो आपकी रोटी एकदम परफेक्ट बनेगी। तवा जो है ना मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब इसके ऊपर हम रोटी को डाल देंगे और कुछ सेकंड्स के बाद जैसे ही रोटी का कलर चेंज होगा हमने इसको पलट लेना है। ये देख सकते हैं आप। अब ये क्या करेंगे, एक बार जब हम दूसरी साइड से इसको पकाते हैं तो एक बार बीच में इसको चेंज करते हैं। फिर आपने क्या करना है, तवे को थोड़ा साइड में करना है और इसको किनारों से सेकना है ताकि रोटी कहीं से भी कच्ची ना रहे। आप देख सकते हो डो अगर अच्छा है तो आपकी रोटी एकदम फूल जाएगी। अब मैं इसको डायरेक्ट गैस पर रख दूंगी और ये देखिए कितनी बलून की तरह ऊपर फूल कर आ गई ना, तो रोटी हमारी सिककर तैयार है। अगर आप वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक किया करें, कमेंट बॉक्स में अपना प्यार दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।